नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Guruji ka School में। तो कैसे हैं आप सब? दोस्तों, हमें आप लोगों के काफ़ी कमेंट्स मिले हैं कि सर जो SSC MTS 2019 का एडिशनल RESULT आया था उसमें ESM category के कितने कैंडिडेट्स थे और हमारी EWS category के कितने कैंडिडेट्स थे, और जो हमारा ये एडिशनल RESULT आया था वो हमारी इस बार की FINAL CUT-OFF को किस तरह अफेक्ट करने वाला है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा लें, जिससे कि आप आने वाले किसी वीडियो को मिस ना कर पाएँ। दोस्तों, हमारे चैनल पे आपको एजुकेशन रिलेटेड वीडियोस और नई नई जॉब वैकेंसीज रिलेटेड वीडियोस मिलती रहेंगी। हमने अपने चैनल पे SSC MTS की डिफरेंट स्टेट की कट ऑफ वीडियोस, SSC का जो DOCUMENT VERIFICATION का प्रोसेस है और जो SSC का UFM का रूल है उसको फुल्ली एक्सप्लेन किया है। आप चाहें तो उन वीडियोस को देख सकते हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत करते हैं आपके लिए इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करने के लिए, आपके लिए डाटा अरेंज करने के लिए, और इस वीडियो को बनाने में भी हमारी बहुत मेहनत लगी है। तो दोस्तों, आपका एक लाइक और एक सब्सक्राइब तो बनता है, जिससे कि हमें हिम्मत मिलती रहे आपके लिए नई नई वीडियोस लाने के लिए। दोस्तों, हम यहाँ बात कर रहे हैं कि हमारे कितने एडिशनल कैंडिडेट्स हैं ESM category में और EWS category में हमारे एडिशनल RESULT में, और हमारा एडिशनल RESULT कैसे अफेक्ट करने वाला है हमारी FINAL CUT-OFF को। तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं हमारे एडिशनल RESULT में SSC ने क्या कहा है। दोस्तों, आप सभी जानते ही हैं कि जो SSC का एडिशनल RESULT आया था MTS 2019 का, उसमें SSC ने नौ हज़ार पाँच सौ इक्यावन एडिशनल कैंडिडेट्स को क्वालिफाई किया था पेपर वन में, पेपर टू में अपीयर होने के लिए। लेकिन जो हमारा 5 नवंबर 2019 को RESULT आया था, उसमें जो हमारा फर्स्ट RESULT था उसमें SSC ने एक लाख ग्यारह हज़ार एक सौ बासठ कैंडिडेट्स को क्वालिफाई किया था पेपर टू में अपीयर होने के लिए। लेकिन उस RESULT में हमें कुछ कमियां देखने को मिली थी। नंबर वन कमी थी हमारी ex serviceman candidates eligible for reservation were not considered for selection under ex serviceman category. जो हमारे एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट्स थे उनको कंसिडर नहीं किया गया था एक्स सर्विसमैन कैटेगरी में सिलेक्शन के लिए। और जो हमारा नंबर टू पॉइंट है, EWS candidates qualifying at the UR standards have been selected in the EWS categories whereas they were eligible for selection in UR category. जो हमारे EWS category के कैंडिडेट थे जो UR standard पे क्वालिफाई कर रहे थे उनको EWS category में ही रखा गया, जबकि वो एलिजिबल थे UR category में सिलेक्शन के लिए। Therefore, corrective action has been taken and it is observed that 9,551 additional candidates are eligible for appearing in the paper 2 of multitasking non-technical staff examination 2019 scheduled on 24 November 2019. इसलिए उन कमियों को दूर करते हुए नौ हज़ार पाँच सौ इक्यावन एडिशनल कैंडिडेट्स को क्वालिफाई किया गया है पेपर वन में पेपर टू में अपीयर होने के लिए। तो दोस्तों, SSC ने इस नए नोटिस में ये तो बता दिया कि कौन-कौन सी कैटेगरी में कमियां थी, और टोटल कितने एडिशनल कैंडिडेट्स हमारे सेलेक्ट हुए हैं। लेकिन उन्होंने ये नहीं बताया कि दोनों कैटेगरी में हमारे डिफरेंट डिफरेंट कितने कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं, ई में कितने सेलेक्ट हुए हैं और ESM में कितने सेलेक्ट हुए हैं। और इसी वजह से हमें काफ़ी प्रॉब्लम आ रही थी दोनों कैटेगरीज की अलग अलग कट ऑफ बताने में, क्योंकि अगर दोनों कैटेगरी में अलग अलग कैंडिडेट्स नहीं अवेलेबल हैं तो हमारे लिए FINAL CUT-OFF बताना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। लेकिन हमारी इस प्रॉब्लम को दूर करने में हेल्प करते हुए हमारे एक सब्सक्राइबर ने हमें सजेशन दिया कि सर जो हमारा एडिशनल RESULT आया था उसमें जो हमारी एडिशनल लिस्ट थी उसमें जो कैंडिडेट्स के रोल नंबर दिए गए हैं उनके आगे उनके कैटेगरी कोड दिए गए हैं। आप उन कैटेगरी कोड की हेल्प से सारे कैंडिडेट्स को काउंट कर सकते हैं कि किस कैटेगरी में कितने कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं। तो चलिए हम देखते हैं हमारी एडिशनल लिस्ट को। तो ये है हमारे एडिशनल RESULT की लिस्ट और यहाँ पे हमें कैंडिडेट्स के रोल नंबर दिए गए हैं, कैंडिडेट्स के नाम दिए गए हैं और उनके सामने उनके कैटेगरी कोड दिए गए हैं और नीचे दिया गया है कि कौन सा कोड किस कैटेगरी के लिए है। तो इस लिस्ट की मदद से और इन कैटेगरी कोड्स की मदद से हमने पूरी लिस्ट को चेक करते हुए काउंट किया है कि ESM कैटेगरी में कितने कैंडिडेट्स हैं और हमारे EWS कैटेगरी में कितने कैंडिडेट्स हैं। तो चलिए देखते हैं हमारे दोनों कैटेगरीज में कितने कैंडिडेट्स बनते हैं। दोस्तों, हमें एडिशनल RESULT की लिस्ट में कैंडिडेट्स की काउंटिंग करने के बाद पता चला कि ESM कैटेगरी में हमारे हैं 7491 कैंडिडेट्स और EWS में हमारे 2052 कैंडिडेट्स। यहाँ पे ESM कैटेगरी में हमारे पास बहुत ही ज़्यादा कैंडिडेट्स हैं एज़ कंपेयर टू EWS कैटेगरी। तो ESM कैटेगरी में तो बहुत ही फ़र्क पड़ने वाला है हमारी FINAL CUT-OFF में इस एडिशनल RESULT की वजह से। अब देखने वाली बात यह है कि EWS कैटेगरी में हमारा कितना असर पड़ेगा हमारी इस बार की FINAL CUT-OFF पे। दोस्तों, जो हमारी EWS कैटेगरी के कैंडिडेट हैं वो एडिशनल शामिल ज़रूर हुए हैं, लेकिन जो हमारे पहले कैंडिडेट्स हैं EWS कैटेगरी में उनमें से कुछ कैंडिडेट UR कैटेगरी में सेलेक्ट हुए थे और उनको UR में शिफ्ट कर दिया गया है। तो इस वजह से हमारे EWS पे इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा, मुश्किल से हमारा एक या दो नंबर का फ़र्क पड़ेगा। जो भी हमने कट ऑफ बताई है आपकी पहले की जो स्टेट्स की बताई है या जो आने वाली स्टेट्स के हम बताने वाले हैं कट ऑफ उसमें। तो EWS कैटेगरी की कट ऑफ के लिए तो आप हमारी अदर वीडियोस जो हैं अदर स्टेट की कट ऑफ वीडियोस MTS 2019 की उनको देख सकते हैं और चेक कर सकते हैं आप अपनी EWS कैटेगरी की कट ऑफ को। तो चलिए हम बात करते हैं हमारी ESM कैटेगरी में क्या कट ऑफ रहने वाली है डिफरेंट स्टेट्स के लिए। इसके लिए हम सबसे पहले देखते हैं हमारे टोटल कैंडिडेट्स कितने हमारे पास अवेलेबल ESM कैटेगरी में अभी तक। जो हमारा फर्स्ट RESULT आया था उसको काउंट करके और जो हमारा एडिशनल RESULT आया था उसको काउंट करके चलिए हम देखते हैं हमारे टोटल कैंडिडेट्स कितने हैं। फर्स्ट RESULT की हमारे चार लिस्ट आई थी। लिस्ट वन में थे हमारे 116 कैंडिडेट्स ESM कैटेगरी में, लिस्ट टू में थे हमारे 108 कैंडिडेट्स, लिस्ट थ्री में थे हमारे 230 कैंडिडेट, लिस्ट फोर में थे हमारे 83 कैंडिडेट्स।
और जो हमारी एडिशनल लिस्ट आई थी उसमें थे हमारे सात हज़ार चार सौ इक्यानवे कैंडिडेट्स और टोटल हुए हमारे आठ हज़ार अट्ठाईस कैंडिडेट्स। और जो हमारी टोटल वैकेंसीज अवेलेबल हैं ESM category के लिए दोनों ही एज ग्रुप में, वो है हमारी 18 से 25 एज ग्रुप में 473 एंड 18 से 27 एज ग्रुप में हमारी 144 और टोटल हमारी 617। तो हमारे पास जो टोटल वैकेंसीज हैं ESM category में वो है 617 और जो टोटल कैंडिडेट्स हैं ESM category में वो है हमारे पास 8028। तो हमारा जो वैकेंसीज टू कैंडिडेट्स रेशियो है वो बनता हमारा वन रेस टू थर्टीन। दोस्तों हमारे पास ये रेशियो एडिशनल कैंडिडेट्स आने के बाद काफ़ी बढ़ गया है, तो हमारा इस बार की FINAL CUT-OFF को काफ़ी इफेक्ट करने वाला है और हमें थोड़ा राइज देखने को मिलेगा हमारी ESM category की कट ऑफ में। दोस्तों हम कुछ फैक्टर्स को और कंसिडर करने वाले हैं जिनको हमने अपनी डिफरेंट स्टेट की कट ऑफ वीडियोज़ में भी कंसिडर किया है, जैसे कि हमारे MTS 2016 की जो कट ऑफ रही थी टायर वन में, टायर टू में, और जो हमारी FINAL CUT-OFF रही थी और जो हमारा राइज आया था, और जो हमारी इस बार की टायर वन की कट ऑफ है, और जो हमारा वैकेंसीज का डिस्ट्रीब्यूशन है हर स्टेट में, हर एज ग्रुप में, उन सभी फैक्टर्स को हम अपनी ESM category cut off calculate करने के लिए कंसिडर कर रहे हैं और उन फैक्टर्स को हमने अपनी डिफरेंट स्टेट की कट ऑफ वीडियोस में एक्सप्लेन किया है। आप चाहे तो उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो दोस्तों हमारे एडिशनल RESULT को कंसिडर करने के बाद और हमारे सारे फैक्टर्स को कंसिडर करने के बाद और हमारी सारी कैलकुलेशंस करने के बाद जो हमारी इस बार की SSC MTS 2019 की FINAL CUT-OFF रहने वाली है एक्स सर्विसमैन कैटेगरी के लिए, वो रहने वाली है हमारी 18 से 25 एज ग्रुप में। बिहार के लिए रहेगी हमारी 40 प्लस, यूपी के लिए 35 प्लस, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स के लिए रहेगी हमारी 38 प्लस, ओडिशा के लिए रहेगी हमारी 40 प्लस, वेस्ट बंगाल के लिए रहेगी 35 प्लस, कर्नाटका 45 प्लस, केरला रहेगी हमारी 42 प्लस, आंध्रा 40 प्लस, तेलंगाना के लिए कोई भी वैकेंसीज नहीं है तो उसके लिए कोई कट ऑफ नहीं रहेगी, तमिलनाडु रहेगी हमारी 35 प्लस और 18 से 27 एज ग्रुप में हमारी रहेगी बिहार 55 प्लस, यूपी रहेगी 40 प्लस, अंडमान एंड निकोबार के लिए कोई वैकेंसीज नहीं है तो उसके लिए कोई कट ऑफ नहीं रहेगी, ओडिशा 40 प्लस, वेस्ट बंगाल 45 प्लस, कर्नाटका रहेगी हमारी 60 प्लस, केरला 70 प्लस, आंध्रा के लिए कोई वैकेंसीज नहीं है तो उसके लिए कोई कट ऑफ नहीं रहेगी, तेलंगाना 40 प्लस एंड हमारी तमिलनाडु रहेगी 45 प्लस। और हमारी 18 से 25 एज ग्रुप में एमपी के लिए कोई वैकेंसीज नहीं है तो इसके लिए कोई कट ऑफ नहीं रहेगी, असम के लिए रहेगी 35 प्लस, मेघालय के लिए भी कोई वैकेंसी नहीं है तो इसकी भी कोई कट ऑफ नहीं रहेगी, नागालैंड के लिए रहेगी 40 प्लस, हमारी अरुणाचल प्रदेश और गोवा के लिए भी कोई कट ऑफ नहीं रहेगी 18 से 25 एज ग्रुप में, 18 से 27 एज ग्रुप में रहेगी हमारी एमपी के लिए 45 प्लस, असम 40 प्लस, मेघालय के लिए 46 प्लस, नागालैंड के लिए हमारी कोई कट ऑफ नहीं रहेगी, हमारी अरुणाचल प्रदेश रहेगी 42 प्लस, गोवा के लिए रहेगी हमारी 60 प्लस। और 18 से 25 एज ग्रुप में दिल्ली के लिए रहेगी हमारी 32 प्लस, Rajasthan forty plus, Uttarakhand रहेगी हमारी फोर्टी फाइव प्लस, चंडीगढ़ के लिए कोई वैकेंसीज नहीं तो इसके लिए कोई कट ऑफ नहीं रहेगी। हरियाणा के लिए भी कोई कट ऑफ नहीं रहेगी अठारह से पच्चीस एज ग्रुप में। पंजाब के लिए रहेगी फोर्टी प्लस, जम्मू कश्मीर के लिए रहेगी हमारी कोई कट ऑफ नहीं रहेगी। गुजरात के लिए thirty eight plus, Maharashtra thirty plus, अठारह से सत्ताईस एज ग्रुप में दिल्ली के लिए रहेगी हमारी thirty five plus, Rajasthan sixty five plus, Uttarakhand sixty five plus, Chandigarh fifty plus, Haryana fifty five plus. Punjab के लिए कोई वैकेंसीज नहीं है अठारह से सत्ताईस एज ग्रुप में, तो इसके लिए कोई कट ऑफ नहीं रहेगी। Jammu Kashmir thirty eight plus, Gujarat forty plus and Maharashtra रहेगी हमारी थर्टी थ्री प्लस। दोस्तों, हमने जो ये कट ऑफ बताई है सिर्फ एक्स सर्विसमैन कैटेगरी के लिए है, जो हमारा एडिशनल RESULT आया था SSC MTS 2019 का, उसको देखते हुए। अगर आपको किसी अदर स्टेट की कट ऑफ चेक करनी है तो आप उसे हमारे चैनल पे देख सकते हैं, हमने डिफरेंट स्टेट की कट ऑफ वीडियोस अपलोड की हैं। तो दोस्तों, अगर आप एक्स सर्विसमैन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और आपके इतने मार्क्स बन रहे हैं अपने अपने एज ग्रुप के लिए और अपनी अपनी स्टेट के लिए, तो आप रेडी हो जाइए, आपका सिलेक्शन होने वाला है। और आप अपने डॉक्यूमेंट्स रेडी कर लीजिए DOCUMENT VERIFICATION के लिए। और DOCUMENT VERIFICATION में आपको जो जो ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं, जो जो CERTIFICATES लेके जाने हैं, या जिन जिन फॉर्मेट में उन सर्टिफिकेट को लेके जाना है, या जिससे भी आपको उनको अटेस्ट कराना है, उनके बारे में हमने एक वीडियो बनाई है, हमने फुल्ली एक्सप्लेन किया है DOCUMENT VERIFICATION के प्रोसेस को। आप चाहे तो उस वीडियो को देख सकते हैं, क्योंकि ऐसा ना हो जब आपका DOCUMENT VERIFICATION की डेट आए तो आप किसी कारणवश उन डॉक्यूमेंट्स को मिस कर दें, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देख सकते हैं। तो दोस्तों, हम आशा करते हैं कि आपके जो भी डाउट्स थे SSC MTS 2019 के ADDITIONAL RESULT को लेके, वो इस वीडियो को देखने के बाद आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर आपके अभी भी कोई डाउट्स बाकी हैं तो उन्हें नीचे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएँ, हम आपका रिप्लाई जल्द से जल्द करेंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया है तो उसे लाइक करें, शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा लें। दोस्तों, अगर आपकी कोई भी क्वेरी है या आप कोई भी इंफॉर्मेशन चाहते हैं किसी भी एजुकेशन रिलेटेड टॉपिक से, तो उसे नीचे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएँ, हम आपका रिप्लाई जल्द से जल्द करेंगे। तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, अपने परिवार वालों का ख्याल रखें, घर में रहें, स्वस्थ रहें, सरकार के निर्देशों का पालन करें, सहयोग करें। धन्यवाद। जय हिंद।